नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। आज के क्लास में हम लोग सीखेंगे ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यू निकालने का ट्रिक। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगा आपका। पीछे जो भी अभी एग्जाम हो रहा है, हर एग्जाम में जहां भी ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है, जहां भी ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, वहां पे ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यू पे आधारित क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। वो वैल्यू आपका छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। तो शुरुआत हम लोग करेंगे, पहले इन ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यू को याद हम लोग करेंगे एक ट्रिक के माध्यम से, फिर उसके बाद बड़ी बड़ी वैल्यू को, जैसे आपका दस सौ अस्सी हो गया, ग्यारह सौ चालीस हो गया, इस प्रकार का जो वैल्यूज पूछा जाता है उसको भी निकालना हम लोग सीखेंगे। तो बने रहिएगा क्लास के अंत तक। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि आप चाहे किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, उसका जो सबसे बेहतर तरीका होता है किसी भी एग्जाम की तैयारी करने का, वह होता है उसका मॉक लगाना, उसके प्रीवियस पेपर को सोल्व करते रहना। इन सब के लिए आप जो है वह टेस्ट बुक को ज्वाइन कर सकते हैं। भारत का जो है अभी नंबर वन टेस्ट ऐप आप इसको कह सकते हैं, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसको ज्वाइन करने का जो चार्ज है वो आपका पाँच सौ सत्ताईस रुपये है, पूरे एक साल का पास आपको इसमें मिलता है। लेकिन अगर आप हमारा इस कोड का उपयोग करते हैं वाटिका का, तो यहाँ पे आपको जो है वह ट्वेल्व परसेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से जाकर के आप टेस्ट लगा सकते हैं। इस एप्लीकेशन का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो आइए अब शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। देखिए, अगर हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यू की, तो ट्रिग्नोमेट्री पूरी तरह से जो है वह आपका राइट एंगल ट्रायंगल यानी समकोण त्रिभुज के ऊपर आधारित है। जैसे ये हमारा अगर समकोण त्रिभुज है तो यहाँ पे आपका परपेंडिकुलर हो रहा है मतलब 90 डिग्री, और 90 डिग्री के सामने वाली भुजा को हम लोग कर्ण बोलते हैं, जिसको हम लोग एच से डिनोट करते हैं। और अगर इसको हम थीटा मानते हैं तो थीटा के सामने वाला जो भुजा होता है उसको पी यानी कि लंब मानते हैं, और जो तीसरा साइड हो गया उसको हम लोग बी से यानी कि आधार से डिनोट करते हैं। तो यह हो गया आपका कर्ण, यह लंब, और इसको क्या बोलेंगे, आधार बोलेंगे, एच, पी और बी। अब आपको एक चीज और अच्छे से पता होगा कि इन सबको मिला करके यानी तीनों भुजा को मिला करके कुल मिला के छह रेशियो बनता है, जिसमें से पहला रेशियो क्या है आपका, साइन थीटा। तो साइन थीटा क्या होता है, लंब और कर्ण का अनुपात, यानी इसको हम लिखते हैं P by H. Sine theta क्या होता है, लंब और कर्ण का अनुपात। उसी प्रकार से कॉस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा जो होता है वो आपका आधार और कर्ण का अनुपात होता है, जिसको हम लोग बी बाई एच लिखते हैं। और अगर आपसे हम पूछे कि टेन थीटा क्या होता है, तो टेन थीटा होता है आपका लंब और आधार का रेशियो, यानी इसको हम लोग पी बाई बी लिखते हैं। तो तीन रेशियो तो यह हो गया, बाकी जो होता है वह इस तीनों का उल्टा होता है। जैसे साइन थीटा का उल्टा क्या हो जाता है, कॉसेक थीटा। कॉसेक थीटा क्या होता है, अगर साइन थीटा आपका लंब और कर्ण का रेशियो है तो कॉसेक थीटा क्या हो जाएगा, कर्ण और लंब का रेशियो हो जाएगा, इसी का उल्टा हो जाएगा। और इसी वजह से जब आप साइन थीटा में कॉस थीटा से गुना करिएगा तो मान वन होगा। वन क्यों होगा, क्योंकि यह पी बाई एच है या एच बाई पी है, एच से एच कटेगा, पी से पी कटेगा, वैल्यू आपका एक आ जाता है।
कॉस थीटा का अगर हम बात करें तो इसका उल्टा क्या हो जाता है? सेक थीटा। तो सेक थीटा का मान क्या होगा? Cos theta B by H है तो सेक थीटा आपका क्या हो जाएगा? एच बाई बी हो जाएगा। हम कह सकते हैं कि कॉस थीटा का उल्टा। उसी प्रकार से टेन थीटा आपको पता है तो कॉट थीटा क्या हो जाता है? टेन थीटा जो है आपका लंब और आधार का रेशियो है तो यह आपका आधार और क्या होगा? आधार और लंब का रेशियो। यह कुल मिला के छह रेशियो है जिसको आपको ध्यान रखना पड़ता है है ना। इसी चीज पे आपका क्या है, पूरा का पूरा ट्रिग्नोमेट्री निर्भर है और इसी से आपका सभी फॉर्मूला बनता है। जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिकल फॉर्मूला आपके बनते हैं सब आपका इसी पे बनता है। एक चीज और आपको पता होना चाहिए कि पी बी एच जो है समकोण त्रिभुज के इन तीनों साइड में एक रिलेशन है। रिलेशन क्या है? वह आपका कर्ण का स्क्वायर जो होता है वह आपका लंब का स्क्वायर और आधार के स्क्वायर के बराबर होता है। कहने का मतलब कि सबसे बड़ी भुजा का जो वर्ग होगा राइट एंगल ट्रायंगल में, समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा का वर्ग क्या होगा? सबसे बड़ी भुजा का जो वर्ग होगा वह दोनों छोटी भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होगा। एक बात और यहाँ पे आप समझ लीजिए, क्या समझना है कि किसी भी नंबर में, किसी भी नंबर में जब आप गौर से देखिएगा, सबसे पहले आप इसको देखिए कि किस जीरो में अगर आप किसी भी संख्या से भाग करते हैं एक से, कहने का मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, कोई भी यहाँ पे नंबर रख लीजिए, जीरो में जब आप किसी संख्या से भाग करते हैं तो वैल्यू क्या आ जाता है? जीरो आता है। लेकिन इसका उल्टा किसी भी नंबर में ऊपर में कोई नंबर रहे और नीचे में अगर जीरो है, किसी भी संख्या में अगर आप जीरो से भाग करते हैं तो यह क्या हो जाता है? अनडिफाइंड। इसका यूज आगे हम लोग अभी करने वाले हैं, तो यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं ताकि वहां पे हम लोगों को दिक्कत ना हो। जीरो में किसी भी संख्या से भाग करिएगा क्या होगा? जीरो हो जाएगा। लेकिन किसी भी संख्या में जब आप जीरो से भाग करते हैं, नंबर ऊपर में चाहे कोई भी नंबर लीजिए और नीचे में जीरो रखिएगा, क्या हो जाएगा? वो आपका अनडिफाइंड हो जाएगा। एक चीज और समझिए, अगर कभी इस प्रकार से डाटा मिले कि एक्स बट्टा वाई और बट्टा यहाँ पे हम लिख लेते हैं जेड बट्टा वाई, इस तरीके से डाटा मिले तो देखिए यहाँ भी नीचे वाई है, यहाँ भी नीचे वाई है, तो वाई से वाई क्या हो जाएगा? कैंसिल आउट हो जाएगा। यानी अब हमारे क्या पास क्या बच रहा है? ऊपर में एक्स और नीचे में जेड बच रहा है। आप इस बात को ऐसे भी कह सकते हैं एक्स बट्टा वाई और नीचे वाला उलट के गुना होगा जेड वाई है तो वाई बट्टा क्या हो जाएगा? जेड हो जाएगा। देखिए इससे यह कट गया। तो हम इस चीज को डायरेक्ट लिख सकते हैं कि एक्स बट्टा वाई बट्टा जेड बट्टा वाई है तो इसके नीचे वाला से इसके नीचे वाला कटेगा, क्या बचेगा हमारे पास? एक्स बट्टा जेड बचेगा। इन सब चीजों का आगे आवश्यकता होगा, इस वजह से हम आपको यहीं पे बता दे रहे हैं ताकि वहां आपको दिक्कत ना हो। ठीक है, चलिए तो इतना बात आप अच्छे से समझ गए होंगे। अगर हम बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्री का तो ट्रिग्नोमेट्री पूरी तरीके से राइट एंगल ट्रायंगल यानी कि समकोण त्रिभुज के ऊपर आधारित है। समकोण त्रिभुज का तीन साइड होता है जिसको लंब आधार कर्ण बोलते हैं। कर्ण हम लोग किसको बोलते हैं? अगर हम यहाँ पे थीटा लेते हैं तो ध्यान समझिएगा, कर्ण हम लोग किसको बोलते हैं? 90 डिग्री के सामने वाली भुजा को हम लोग कर्ण बोलते हैं, जो कि सबसे बड़ा साइड होता है राइट एंगल ट्रायंगल में। थीटा के सामने वाला जो भुजा होता है उसको हम लोग लंब से यानी कि पी से डिनोट करते हैं, और जो तीसरा साइड आपका बचता है उसको हम लोग बी यानी कि बेस कहते हैं, कहने का मतलब आधार।
अब इस तीनों साइड को मिलाकर के छह रेशियो बनता है। रेशियो आप समझते हैं, रेशियो जैसे एक्स अनुपात वाई को हम क्या लिख सकते हैं, एक्स बट्टा वाई। तो बट्टा के फॉर्म में जब आप किसी चीज को लिखते हैं तो यही रेशियो कहलाता है। तो पी बी एच से कुल मिला के छह रेशियो बनता है। एक बार हम इस दोनों को मिला के बनाएंगे, फिर इस दोनों को मिला करके बनाएंगे, फिर इसका उल्टा बनाएंगे, फिर इन दोनों को मिला करके बनाएंगे। तो पी बी एच यानी कि तीन नंबर से कुल मिला के छह रेशियो आपका बन सकता है और वही छह रेशियो को हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी के नाम से जानते हैं, जिसको sine cos tan cot sec और कॉसेक आप जानते हैं। क्लियर? एक बात और यहाँ पे हम आपको बता दें कि अगर हम आपसे कहें कभी कि tan थीटा बराबर क्या होता है, तो आप तो कहोगे ही कि सर tan थीटा बराबर लंब बट्टा आधार होता है, पी बाई बी होता है। लेकिन tan थीटा के बदले आप ऐसे भी लिख सकते हैं, साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा भी लिख सकते हैं। क्यों ऐसा लिख सकते हैं? देखिए साइन थीटा का मतलब क्या होता है, साइन थीटा का मतलब होता है पी बाई एच और बट्टा कॉस थीटा का मतलब क्या होता है, बी बाई एच होता है। यहाँ भी देख लीजिए नीचे एच, यहाँ भी नीचे एच, एच से एच, एच कट गया, पी बाई क्या बचा, बी। तो पी बाई बी किसका मान आया, साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा का, और पी बाई बी किसका मान है, पी बाई बी देख लीजिए यहाँ पे P by B tan theta का मान है। तो टेन थीटा का मान पी बाई बी होता ही है, लेकिन इसके अलावा आप इसको साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा भी लिख सकते हैं, क्योंकि साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा का मान भी क्या आ जाता है, पी बाई बी ही आपका आ जाता है। तो इस वजह से लिख सकते हैं। और एक बात यहीं पे लगे हाथ आप जान लीजिए कि कॉट थीटा का मान क्या होता है, तो कॉट थीटा का मान जो होता है वो आपका होता है इसका उल्टा, हम क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा। यह छोटी छोटी बातें हैं जिसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा, बिल्कुल बेसिक चीज हम ट्रिग्नोमेट्री का आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो tan थीटा बराबर क्या होगा, साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा होगा, और कॉट थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा होता है। जब आप कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा करिएगा तो क्या वैल्यू कट के आ जाएगा, कट के वैल्यू आपका यही आएगा, बी बट्टा पी आएगा। तो बी बट्टा पी के लिए तो हम कॉट थीटा ही लिखेंगे। क्लियर हो पा रहा होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। एक चीज और यहाँ पे, चलिए इस चीज को हम यहीं पे देख लेते हैं। अब आइए वैल्यू निकालना हम लोग सीखते हैं। एक छोटा सा बात आपको बस ध्यान रखना है, जब भी ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यू आपको निकालना पड़े, जैसे देखिए शुरुआत हम साइन से करते हैं, तो साइन थीटा का मान जो होगा वह क्या हो जाएगा, रूट अंडर जीरो बट्टा चार। क्या होगा, रूट जीरो बट्टा चार, ठीक है। साइन जीरो का मान, साइन तीस डिग्री का मान जीरो बट्टा चार लिखे है ना, अब लिखिए एक बट्टा चार, इसको बढ़ाते जाइए, ठीक है। फिर क्या लिखना है आपको, रूट अंडर एक बट्टा चार लिख लिए, अब दो बट्टा चार लिखिए, दो, दो बट्टा चार, फिर आगे क्या लिखिएगा, फिर आगे आपको लिखना है रूट अंडर तीन बट्टा चार, और फिर आगे क्या लिखना है आपको, फिर आगे लिखना है रूट अंडर चार बट्टा चार। अब याद रखना, देख लीजिए इससे कितना सिंपल आपके लिए हो गया। साइन थीटा का वैल्यू जब भी निकालना होगा तो क्या करना है आपको, रूट अंडर जीरो बट्टा चार, रूट वन बट्टा चार, दो बट्टा चार, तीन बट्टा चार, चार बट्टा चार लिखना है। सबसे पहले जीरो डिग्री, फिर तीस, फिर पैंतालीस, फिर साठ, फिर नब्बे, इन्हीं का मान याद रखना होता है। जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे, जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे, जहां भी देखिएगा मान आपको बस इतना ही याद रखना है, और इन्हीं मान के हेल्प से बाकी सभी का मान हम लोग निकालते हैं। जब हम लोग अगला क्लास देखेंगे तो ट्रिग्नोमेट्रिकल जो बड़ा बड़ा वैल्यूज है, बड़े बड़े वैल्यूज का मान निकालना भी हम लोग सीखेंगे, नेगेटिव वैल्यूज का भी मान निकालना सीखेंगे, लेकिन सब जगह जो है हम लोग इन्हीं कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा।
यहाँ पे ट्रिक क्या हो गया? रूट अंडर ज़ीरो बट्टा चार, रूट अंडर वन बट्टा चार, दो बट्टा चार, तीन बट्टा चार, इस तरीके से। अब ज़ीरो बट्टा चार बताइए क्या होगा? ज़ीरो में किसी भी नंबर से भाग करिएगा तो ज़ीरो ही होगा ना, और ज़ीरो बट्टा चार ज़ीरो, ज़ीरो का वर्गमूल ज़ीरो, यानी साइन ज़ीरो का मान ज़ीरो हो गया। Root under one by four है तो रूट एक का वर्गमूल तो एक होगा और चार का वर्गमूल दो, यानी एक बट्टा दो हो गया। साइन तीस का मान एक बट्टा दो हो गया। आगे देख लीजिए, दो से काटिएगा, दो दूना चार, रूट दो बट्टा चार है ना, तो रूट दो बट्टा चार को काटिएगा तो क्या हो जाएगा? रूट अंडर एक बट्टा दो होगा होगा? अरे दो दूना चार तो एक बट्टा दो ही होगा ना, एक का वर्गमूल एक हो जाएगा और दो का वर्गमूल निकलेगा नहीं तो वन बाई रूट टू, यानी रूट दो बट्टा चार का मान क्या होगा? वन बाई रूट टू हो जाएगा। क्लियर हो पा रहा होगा? आगे चलिए, यहाँ पे देख लीजिए वर्गमूल ऊपर वाला नीचे वाला दोनों का निकालना है तो तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो तीन को रूट में छोड़िए, चार का वर्गमूल कितना हो जाएगा? दो, यानी रूट थ्री बाई फोर। तो यहाँ देखिए चार बट्टा चार मतलब एक, और एक का वर्गमूल कितना होगा? एक का वर्गमूल आपका एक हो जाएगा। तो इससे क्या हुआ, साइन ज़ीरो, साइन तीस, साइन पैंतालीस, साइन साठ और साइन नब्बे सबका मान आपका यहाँ पे आ चुका है। साइन ज़ीरो ज़ीरो, साइन तीस एक बट्टा दो, साइन पैंतालीस one by root two, sine साठ रूट थ्री बाई टू और साइन नाइन्टी का मान कितना हो जाएगा आपका? एक हो जाएगा। कैसे ध्यान रखना है, रूट अंडर ज़ीरो बट्टा चार, बट्टा में हर जगह चार ही रहेगा, उसके बाद एक बट्टा चार, दो बट्टा चार, तीन बट्टा चार, चार बट्टा चार, इस तरीके से। तो इस तरीके से हम लोग क्या किए कि साइन का मान याद कर लिए। अब देख लीजिए इसका जस्ट उल्टा आपका कॉस का मान होगा। इधर क्या किए थे आप, ज़ीरो से शुरू किए थे, चार तक गए थे। आप इस बार क्या करिए, इस बार आपको क्या करना है कि चार से शुरू करना है और ज़ीरो तक आ जाना है। चार से शुरू करके क्या करना है, ज़ीरो तक आ जाना है, यानी कि रूट अंडर, ऐसा क्यों करेंगे यह बात भी हम आपको बताएँगे। रूट अंडर चार बट्टा चार, फिर यहाँ क्या लिखेंगे रूट अंडर तीन बट्टा चार, ठीक है, फिर क्या लिखेंगे यहाँ पे रूट अंडर दो बट्टा चार, फिर आगे क्या लिखेंगे यहाँ पे, देखिए तीन लिए दो लिए, अब यहाँ लेंगे लेंगे रूट अंडर एक बट्टा चार और लास्ट में क्या लेंगे रूट अंडर ज़ीरो बट्टा चार। कहने का मतलब है कि साइन वाला में क्या हुआ था, साइन वाला में हम लोग बढ़ते गए थे, लेकिन कॉस वाला में क्या है, चार से शुरू करना है और ज़ीरो तक आना है। साइन वाला में ज़ीरो से शुरू कर करके चार तक जाना है, लेकिन कॉस वाले में चार से शुरू करके और ज़ीरो तक जाना है। क्यों ऐसा होता है कि साइन थीटा का मान जो है वो आपका जितना थीटा का मान बढ़ाएँगे उतना मान बढ़ता जाएगा। देखिए ज़ीरो है, एक बट्टा दो है, वन बाई रूट टू है, मतलब मान क्या हो रहा है आपका, मान आपका बढ़ता जा रहा है। लेकिन कॉस थीटा का मान जितना हम एंगल बढ़ाते जाएँगे मान क्या होता जाता है, मान देख लीजिए छोटा होता होता जाएगा। तो छोटा होता जाएगा तो हम क्या करेंगे, उल्टा चलेंगे, पहले चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, फिर ज़ीरो। अब देखिए चार बट्टा चार मतलब एक, और एक का वर्गमूल कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। यहाँ देखिए तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो ऊपर में रूट तीन और चार का वर्गमूल कितना, दो रूट थ्री बाई टू हो गया। रूट दो बट्टा चार, दो दूना चार, एक बट्टा रूट दो हो जाएगा ना।
वन बाई रूट टू हो गया यहाँ पे। यहाँ देखिए एक बट्टा चार तो एक का वर्गमूल एक, चार का वर्गमूल दो, और ज़ीरो बट्टा चार कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। तो हमें एक बात हमेशा ध्यान रखना होता है कि साइन ज़ीरो का मान ज़ीरो, लेकिन कॉस ज़ीरो का मान एक होता है। आप इस चीज़ को ऐसे भी कह सकते हैं, जब आगे हम आपको पढ़ाएँगे, बताएँगे, क्या बताएँगे? आ, जब इंटरचेंजिंग का कॉन्सेप्ट आपको हम सिखाएँगे तो वहाँ पे आप एक चीज़ और जान जाइएगा कि साइन ज़ीरो का मान साइन नाइन्टी के बराबर, साइन तीस का मान कॉस साठ साइन तीस का मान कॉस साठ के बराबर, है ना, कॉस पैंतालीस का मान साइन पैंतालीस के बराबर। तो यह चीज़ जब आप इंटरचेंजिंग सीखिएगा वहाँ पे और क्लियर हो जाएगा। फिलहाल हम लोग वैल्यू याद कर रहे हैं, तो देख लीजिए जीरो, एक बट्टा दो, one by root two, root three by two और वन, उसी को उल्टा क्रम में लिख लीजिए ना। देखिए one, root three by two, one by root two और वन बाई टू और उसके बाद क्या है जीरो। मतलब जो साइन थीटा का मान है उसी को उल्टे क्रम में लिख लेते हैं, तो यही क्या हो जाएगा कॉस थीटा का मान। याद रखने का तरीका क्या हो गया, अगर कॉस का मान निकालना होगा तो कॉस का मान थीटा के मान बढ़ने के साथ साथ घटता है, तो चार बट्टा चार, तीन बट्टा चार, दो बट्टा चार, एक बट्टा चार, जीरो बट्टा चार हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब हम लोग चलेंगे टेन थीटा में। टेन थीटा को ध्यान रखिएगा। टेन थीटा के बारे में क्या दिखे थे आप? सर टेन थीटा होता है साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। टेन थीटा क्या होता है? साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। तो टेन ज़ीरो का मान क्या होगा? साइन ज़ीरो बट्टा कॉस ज़ीरो। तो ज़ीरो बट्टा एक कितना हो जाएगा? ज़ीरो। यहाँ पे देख लीजिए यह क्या है, साइन ज़ीरो का मान और यह क्या है कॉस ज़ीरो का मान। तो टेन ज़ीरो क्या होगा? साइन ज़ीरो बट्टा कॉस ज़ीरो। तो ज़ीरो बट्टा एक ज़ीरो। यहाँ देख लीजिए यहाँ पे एक बट्टा दो साइन टेन थीटा क्या होता है? साइन बट्टा कॉस। तो साइन टेन तीस का मान साइन तीस बट्टा कॉस तीस, मतलब इसी को भाग करना है। तो एक बट्टा दो में रूट थ्री बाई टू से भाग करिएगा तो यहाँ भी नीचे दो, यहाँ भी नीचे दो, दो से दो कट जाएगा, क्या बचेगा? One by root three, one by root three तो बचेगा। जब आप इसमें इससे भाग करिएगा, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो कैंसिल, ऊपर में एक, यहाँ पे ऊपर में नीचे में रूट तीन, वन बाई रूट थ्री। आगे देख लीजिए यहाँ पे सेम चीज है, देखिए वन बाई रूट टू में वन बाई रूट टू से भाग करिएगा वन हो जाएगा, यानी कि टेन पैंतालीस का मान वन। आगे देख लीजिए यहाँ देखिए रूट थ्री बाई टू में वन बाई टू से भाग करिएगा तो नीचे दो, यहाँ भी नीचे दो कट जाएगा, रूट थ्री बाई वन यानी रूट थ्री हो जाएगा। और इधर देख लीजिए क्या है, एक बट्टा जीरो, देखिए साइन नब्बे का मान एक, कॉस नब्बे का मान जीरो, तो टेन नब्बे क्या होगा, साइन नब्बे बट्टा कॉस नब्बे। तो एक बट्टा जीरो और एक बट्टा जीरो क्या होता है, अनडिफाइंड। अभी जस्ट बताए हैं ना, किसी भी नंबर में जीरो से भाग करिएगा अनडिफाइंड, जीरो में किसी नंबर से भाग करिएगा तो जीरो, ऊपर में जीरो रहेगा तब तो जीरो, लेकिन नीचे में जीरो अगर आ जाए तो यह क्या होता है, अनडिफाइंड। तो देखिए साइन नब्बे जो होगा वह साइन नब्बे बट्टा कॉस नब्बे, तो साइन नब्बे एक, कॉस नब्बे जीरो, एक बट्टा जीरो कितना हो जाएगा, अनडिफाइंड। तो इस तरीके से आप क्या किए हैं, इस तरीके से आप यहाँ पे वैल्यू निकाल लिए हैं साइन का, कॉस का और टेन का। अब कॉट में चलते हैं। कॉट थीटा बराबर देख लीजिए क्या होता है। कॉट थीटा बराबर होता है कॉस बट्टा साइन। क्या होता है? कॉस बट्टा साइन। तो देखिए एक बट्टा ज़ीरो, या फिर आप इसका उल्टा भी कह सकते हैं। टेन का जो मान होता है उसका उल्टा ही तो कॉट का मान होगा। तो ज़ीरो का उल्टा क्या होता है? अनडिफाइन। आप बोलोगे सर ज़ीरो का उल्टा अनडिफाइन कैसे? देखो ज़ीरो का उल्टा अनडिफाइंड कैसे होता है? देखिए ज़ीरो को हम ज़ीरो बट्टा एक लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। आप बोलोगे सर ज़ीरो के लिए ज़ीरो बट्टा कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ज़ीरो बट्टा एक, अब जब आप इसको उल्टा करिएगा तो क्या हो जाएगा? एक बट्टा ज़ीरो, और एक बट्टा ज़ीरो का मतलब क्या होता है? अनडिफाइन होता है, होता है। तो ज़ीरो का उल्टा कहने का मतलब, ज़ीरो का मतलब एक बट्टा ज़ीरो बट्टा एक हो सकता है, और ज़ीरो का जब जब भी आप उल्टा करिएगा तो यह अनडिफाइन हो जाएगा। तो यहाँ देखिए कॉट थीटा का मान जो होता है टेन का उल्टा, तो ज़ीरो का उल्टा अनडिफाइन, ज़ीरो का उल्टा क्या होगा? अनडिफाइंड। आगे वन बाई रूट थ्री का उल्टा बता दीजिए क्या होगा? वन बाई रूट थ्री का उल्टा रूट थ्री हो जाएगा। एक का उल्टा तो एक ही होगा, तो देखिए टेन पैंतालीस हो कॉट पैंतालीस हो एक हो जाता है। आगे रूट थ्री का उल्टा बताइए, one by root three, root three के बट्टा में कुछ नहीं, मतलब क्या क्या होगा? रूट थ्री के बट्टा में कुछ नहीं, मतलब एक होगा, उल्टा करेंगे वन बाई रूट थ्री। और अनडिफाइंड का उल्टा क्या हो जाएगा? अनडिफाइंड का उल्टा यहाँ पे आपका, अनडिफाइंड का उल्टा यहाँ पे क्या हो जाएगा? एक बट्टा ज़ीरो है ना, तो यहाँ पे आपका ज़ीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। वैसे भी कॉट थीटा है ना, तो कॉट थीटा का मान कॉस बट्टा साइन, तो ज़ीरो बट्टा एक यानी कितना? ज़ीरो। तो अनडिफाइंड का उल्टा यहाँ पे ज़ीरो और ज़ीरो का उल्टा अनडिफाइंड, क्योंकि बट्टा में हमेशा या तो हमेशा क्या होगा यहाँ पे एक होगा। इस चीज से भी आप पकड़ सकते हैं कि कॉट थीटा का मान कॉस बट्टा साइन, तो कॉस ज़ीरो है और यह आप साइन एक है, ज़ीरो बट्टा एक क्या होगा? ज़ीरो होगा। अब बढ़ते हैं आगे, अब आगे बढ़िए। अब सेक थीटा का मान बताइए, कॉस का उल्टा, तो कॉस को उल्टा करते चलिए। कॉस यहाँ पे है, एक का उल्टा बता दीजिए एक हो जाएगा। रूट थ्री बाई टू का उल्टा बता दीजिए, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, होगा। भाई यहाँ पे हमें क्या करना है, कॉस का उल्टा तो कर देना है, root three by two, two by root three, one by root two क्या हो जाएगा ये आपका रूट दो हो जाएगा। इधर देख लीजिए एक बट्टा दो उल्टा करेंगे दो हो जाएगा। यहाँ ज़ीरो है, ज़ीरो का उल्टा बता दीजिए अनडिफाइंड होगा। भाई ज़ीरो का उल्टा कॉस थीटा का ही उल्टा सेक थीटा होगा ना, तो ज़ीरो का उल्टा क्या होगा, अनडिफाइंड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कॉसेक थीटा का मान निकालते हैं। साइन का उल्टा करिए तो ज़ीरो का उल्टा बताइए सर, ज़ीरो का उल्टा अनडिफाइंड हो जाएगा। एक बट्टा दो का उल्टा क्या होगा, एक बट्टा दो का उल्टा दो हो जाएगा। वन बाई रूट टू का उल्टा, वन बाई रूट टू का उल्टा रूट टू हो जाएगा। रूट थ्री बाई टू का उल्टा बताइए क्या होगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। और आगे देख लीजिए यहाँ पे एक का उल्टा क्या होगा, एक का उल्टा आपका एक हो जाएगा, एक का उल्टा एक हो जाएगा। तो इस तरीके से सभी ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यूज को हम लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे। और इसका यूज जो है बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। हर बार जो है इसके ऊपर आधारित क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है। ट्रिग्नोमेट्री से अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो वहां पे आपको इसका यूज करना ही पड़ेगा, ठीक है। और इसके मदद से जो है केवल वैल्यू निकालने वाला ही नहीं, और भी कई टाइप का जो क्वेश्चंस होता है उसको सोल्व करने के लिए हम लोग इन वैल्यूज का उपयोग करते हैं। तो हर जगह इसका उपयोग होता है, तो इसको अच्छे से देख लीजिएगा, अपने कॉपी में लिख करके बार बार इसका रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, ताकि आगे जो है आपके दिमाग में हर एक वैल्यू जो है वो आपका अच्छी तरीके से सेट हो जाए। चलिए आज के क्लास में इतना ही।